अभी अपने नगर निगम के कुछ डॉक्टर हड़ताल पे बैठे हैं, उनको कई महीनों से तनख्वाह नहीं मिली। ये हम सब लोगों के लिए बड़े शर्म से डूब मरने वाली बात है। जिन डॉक्टरों ने कोरोना के टाइम पे अपनी जान की बाजी लगा के हमारे परिवार और हमारे, हमारी रक्षा की, हमारा इलाज किया, हमारी सेवा करी, उन डॉक्टरों को कई कई महीनों तक तनख्वाह ना मिले, ये सही नहीं है और बड़ा संवेदनशील मामला है। एक तो ये कि इस मुद्दे पे बिल्कुल राजनीति नहीं होनी चाहिए, किसी को कोई राजनीति इस मुद्दे पे नहीं करनी चाहिए। सबका प्रयास ये होना चाहिए कि उनको उनकी तनख्वाह कैसे दिलवाई जाए। केंद्र सरकार पूरे देश में जितने नगर निगम हैं उनको ग्रांट देती है। पूरे देश में जितने नगर निगम हैं उनको ग्रांट देती है केंद्र सरकार चार सौ पचासी रुपए प्रति व्यक्ति के हिसाब से। उस नगर निगम में जितने लोग रहते हैं चार सौ पचासी रुपए प्रति व्यक्ति के हिसाब से। पूरे देश में सारे नगर निगमों को केंद्र सरकार ग्रांट दे रही है। पिछले कुछ सालों से दिल्ली के तीनों नगर निगमों को ग्रांट नहीं मिल रही केंद्र सरकार से। पूरे देश में सारे नगर निगमों को ग्रांट मिलती है, दिल्ली दिल्ली को छोड़ के। दिल्ली में सवा दो करोड़ जनसंख्या है, चार सौ पचासी रुपए प्रति व्यक्ति के हिसाब से लगभग ग्यारह सौ बारह सौ करोड़ रुपए प्रति वर्ष बनते हैं। दस साल के बन गए बारह हजार करोड़ रुपए। बारह हजार करोड़ रुपए केंद्र सरकार ने देने हैं नगर निगम के। केंद्र सरकार को देने चाहिए। अगर केंद्र सरकार पैसे नहीं देगी तो नगर निगम कैसे चलेंगे? पूरे देश के अंदर नगर निगमों को पैसा देती है केंद्र सरकार, दिल्ली नगर निगम को नहीं देती। ये तो गलत बात है। दूसरी चीज, मैं थोड़ी सी नगर निगम में चाहे किसी भी पार्टी की सरकार को हो, है तो अपने भाई, अपने ही लोग हैं, उनसे हाथ जोड़ के विनती करना चाहूंगा, थोड़ा सा सही से चला लो नगर निगम। ऐसे इतना मिसमैनेजमेंट, इतना भ्रष्टाचार जो नगर निगम में हो रहा है, ऐसे तो काम नहीं चल सकता।